हेलो एवरीवन, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं बाज़ार जैसे समोसों की रेसिपी। जी हाँ, एक्चुअली अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि हमारे समोसे बाज़ार जैसे टेस्टी नहीं बनते, लेकिन अगर आप इस तरीके से समोसे बनाएँगे तो यकीनन आपके समोसे बाज़ार से भी टेस्टी बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समोसे बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम मैदा, 50 ग्राम ऑयल, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और अजवाइन दो चम्मच। तो हम सबसे पहले एक बड़ा बॉल लेंगे, उसमें मैदा डाल लेंगे। देन थोड़ी सी अजवाइन को हाथ पर लेकर उसको अच्छे से क्रश करेंगे और मैदा में डाल देंगे। इसमें अजवाइन की जो फ्रेगरेंस होती है ना, बड़ी अच्छी सी आ जाती है उसमें। और इसमें साल्ट और जो हमने वाइन के लिए ऑयल लिया था वो अच्छे से मिक्स करेंगे। जब इसमें ऑयल, सॉल्ट और अजवाइन अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट सा डो बनाएँगे। इसमें बहुत ज़्यादा पानी एकदम नहीं डालना है, मिनिमम पानी में आटा बनाना है। ये देखिए, ये डो बन गया है। अब इसको हम आधा से एक घंटे के लिए रख देंगे। चलिए तब तक हम अपने समोसों का मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ली है सात आठ बॉयल्ड और मैश्ड आलू, दो से तीन टेबल स्पून मटर जो ऑलरेडी बॉयल्ड हैं, मिर्च पाउडर, नमक, जीरा, हींग, धनिया पाउडर, गरम मसाला, कसूरी मेथी, बारीक कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च और नींबू। अब हम सबसे पहले एक पैन रखेंगे गैस पर और उसमें दो से तीन टेबल स्पून ऑयल के डालेंगे। इसमें हींग, दो चम्मच जीरा, इसमें सभी कुछ मसाले थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, थोड़ा स्पाइसी अच्छा लगता है। और जीरा होने के बाद धनिया पाउडर, धनिया पाउडर भी हम दो से तीन चम्मच डालेंगे। मिर्च पाउडर टू स्पून, गरम मसाला two spoon, salt two spoon और टेस्ट के अकॉर्डिंग कसूरी मेथी। अब ये सब मसाले खूब अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस फ्लेम बहुत ज़्यादा कम नहीं रखेंगे। जब अच्छे से मसाले फ्राई हो जाएं तो हम इसमें आलू और मटर डालकर साथ ही अदरक और हरी मिर्च भी डाल देंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। इसको चलाते हुए सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें ना आलू ऐसे ही अच्छे लगते हैं, कुछ थोड़ा सा ज़्यादा मैश हुए, थोड़ा सा कुछ मोटे, जो कुछ बहुत ज़्यादा अगर कोई मोटा पीस रह गया तो उसको दबा कर ठीक कर सकते हैं। बाकी इसमें छोटे बड़े मिक्स होके ही अच्छे लगते हैं।
ये देखिए, मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको हम ढककर सिम गैस पर थोड़ी देर के लिए रख देंगे। हमने जो ये डो बनाकर रखा था उसको देखते हैं। देखिए, बड़ा अच्छा सा हो गया है। इसको एक्चुअली हम थोड़ा सा बड़ा बर्तन लेके उसमें टाइट हाथ से आठ से दस बार अच्छे से इसको रोल करेंगे। डो हमारा जितना अच्छा बनेगा, समोसे उतने ही अच्छे बनने वाले हैं। Now it's ready. अब हम मसाला देख लेते हैं। वाओ, बड़ी अच्छी सी फ्रेगरेंस आ रही है। हमारे समोसों का मसाला रेडी है।
बढ़िया हो गया। बस अब हम गैस को बंद कर देंगे।
इसको अच्छे से एक बार चलाकर गैस को बंद कर देते हैं और अब हम अपने समोसे तैयार करते हैं। पूरे डो को मैंने छः पार्ट में डिवाइड कर लिया है और एक पार्ट से दो समोसे बनने वाले हैं। It means 250 ग्राम मैदे से ट्वेल्व समोसा बनेंगे। हम एक एक लोई को लेकर उसको बेल लेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इसको पहले हम रोटी की तरह बेलते हुए थोड़ा सा ओवल शेप में ले आएँगे, जैसे नान की शेप होती है ना उस टाइप से। अगर हम थोड़ा सा ओवल शेप में लेंगे तो उससे हमारा समोसा का साइज़ परफेक्ट हलवाई वाला बनेगा और फीलिंग भी उन्हीं की तरह से बहुत सारी आएगी उसके अंदर। ये देखिए, ये तैयार हो गया है। अब हम इसको बीच में से कट कर लेंगे। ऐसे करके हम अपने सभी समोसों का बेस तैयार कर लेंगे। ये देखिए, समोसों के सभी बेस तैयार हैं। अब हम एक एक पीस लेकर समोसे की फिलिंग करेंगे। ये मैंने एक पीस लिया है और पानी इसकी फ्लैट वाली जो साइड है उसमें अच्छे से लगाकर इसको कोन की तरह फोल्ड कर दिया है। इसको अच्छे से चिपका कर इसको दबाकर चिपका देंगे ताकि कोन की अच्छी सी शेप आ जाए। ये देखिए कितनी अच्छी शेप आई है। मेक श्योर कि अच्छे से चिपक गया है, नहीं तो ऑयल में डालने के बाद खुल जाएगा। अब इसमें फीलिंग को दबा दबा कर अच्छे से भरेंगे, क्योंकि जितना अच्छा ज़्यादा मसाला इसमें आएगा उतना ही समोसा टेस्टी लगेगा। अच्छे से मसाला भरने के बाद जो ऊपर हमारी ये कुछ साइड बची हुई है, इसमें चारों साइड हल्के हाथ से पानी लगाएँगे और पीछे की साइड एक प्लेट डाल देंगे। ये देखिए, प्लेट डालने से ना समोसे की फिर वही शेप बिल्कुल हलवाई जैसी आ जाएगी और ये बहुत दिखने में भी बहुत अच्छा लगने वाला है फिर। ये देखिए, परफेक्ट शेप आई है ना। मैं आपको एक फीलिंग और दिखा देती हूँ। पहले ऐसे पानी लगाकर इसको कोन की शेप में अच्छे से दबाकर चिपका दिया। ये देखिए कोन तैयार हुआ। अब इसमें फिलिंग भर देंगे। अच्छे से दबा दबा कर भरेंगे ताकि ज़्यादा मसाला आए। अब इसमें ऊपर की साइड चारों तरफ़ पानी की हल्का सा टच देते हुए बैक साइड में एक प्लेट डालेंगे। Then दोनों साइड आपस में अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए कितना अच्छा सा समोसा तैयार हो गया है। ऐसे ही हम सब समोसों की फिलिंग कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना। चलिए अब इनको तलना स्टार्ट करते हैं। अब मैंने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए पहले से ही रख दिया था। इसमें हम थोड़ा सा आटा डाल के देख लेंगे कि अभी हमारा तेल परफेक्ट तैयार है या नहीं। ये हल्का सा और होना है। Now it's ready. अब हम इसमें एक एक करके समोसा डालेंगे। हमें तेल को जो गर्म रखना है वो ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ रखना है, ना बहुत ज़्यादा ठंडा। और बीच बीच में भी हमें गैस को कम और थोड़ा सा तेज़ करते हुए मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि समोसों के अकॉर्डिंग हमारे किस तरह से समोसे सिक रहे हैं। एक बार के समोसे सिकने में आठ मिनट के करीब तो लगते हैं, क्योंकि हम इसको तेज़ आंच पर नहीं चल तल सकते, नहीं तो वो बाहर से सिक जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। ऐसे अलटते पलटते हुए हमें चारों तरफ़ से अच्छे से समोसे को सेक लेना है और प्रॉपर गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको हम ऐसे ही तलते रहेंगे। ये देखिए अच्छा सा कलर आना शुरू हो गया है। गैस फ्लेम को हमें बीच बीच में मैनेज करना पड़ेगा। गैस फ्लेम वैसे मीडियम टू स्लो ही रहती है, इसमें हाई फ्लेम नहीं रखेंगे। अब हमारे समोसे रेडी हैं, इनको एक एक करके निकाल लेते हैं। और देखिए ना तो इसमें हमारे बबल्स आए हैं समोसों के ऊपर, और बिल्कुल हलवाई जैसी शेप और पापड़ी भी हलवाई जैसी ही बनी है। और जब आप इसको खाएँगे ना तो हलवाई के समोसे भूल जाएँगे।
ये देखिए, है ना परफेक्ट। अब इनको सर्व कर देते हैं। आप भी ये घर में ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए और आपको कैसे लगे हमें बताइए। Thank you.